दोस्तों, ये बात तो आप सभी को मालूम होगी कि hanuman ji 7 चिरंजीवियों में से एक थे और उनको कलयुग के अंत तक धरती पर रहने का वरदान मिला था। तो जाहिर है कि hanuman ji आज भी हमारे साथ हमारे बीच ही रहते हैं और कई लोगों का ये दावा है कि वो अपने भक्तों को साक्षात दर्शन भी देते हैं। अगर आप भी चाहें तो hanuman ji के साक्षात दर्शन पा सकते हैं, लेकिन वो कैसे, जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक देखिए और सबसे पहले कमेंट सेक्शन में जय श्री राम, जय hanuman जरूर लिखिए। hanuman ji की कृपा आप पर और आपके परिवार पर हमेशा बनी रहेगी। दोस्तों, रामायण के अंत में जब सीता मैया धरती में समा जाती हैं, तब कुछ समय बाद श्री राम भी अपना देह त्याग देते हैं और वैकुंठ धाम चले जाते हैं। तब hanuman ji उनकी याद में हर जगह जाते हैं जहां जहां श्री राम गए थे। उनकी याद में एक बार तो hanuman ji श्रीलंका भी पहुंचे। वहां उन्हें मातंग कबीले के लोग मिले, जिनके साथ hanuman ji ने कई वर्ष बिताए। मातंग कबीले के लोगों ने hanuman ji की निस्वार्थ सेवा की और काफ़ी समय बीत जाने के बाद जब hanuman ji वहां से जाने लगे, तब कबीले के लोगों ने hanuman ji को जाने से रोका और जिद पकड़ ली कि आप यहीं हमारे साथ रहिए, हमारी पीढ़ियां कलयुग के अंत तक आपकी सेवा में अपना जीवन बिताएंगी। अगर आप चले गए तो हमारी पीढ़ी को दीक्षा और ज्ञान कौन देगा। लेकिन hanuman ji ज़्यादा समय तक एक ही स्थान पर नहीं रुक सकते थे। तब hanuman ji ने कबीले के वासियों की श्रद्धा और साफ मन देखकर कबीले के लोगों को वरदान में एक मंत्र दिया और कहा कि जब जब वह लोग इस मंत्र का साफ मन से उच्चारण करेंगे, तब तब वहां hanuman ji प्रकट होंगे। और जाते जाते hanuman ji ने कबीले के लोगों से वादा किया कि हर 41 वर्षों में वह उस कबीले में आकर वहां की पीढ़ी को ज्ञान और दीक्षा देंगे। और इतना कहते ही hanuman ji लुप्त हो गए। मान्यता है कि उसके बाद hanuman ji दक्षिण भारत के गंधमार्दन पर्वत पर वास करने लगे और वह आज भी वहीं रहते हैं। hanuman ji अपने वादे के अनुसार हर 41 साल में श्रीलंका के मातंग कबीले में जाते हैं और वहां के लोगों को जीवन और मृत्यु का ज्ञान, मोक्ष की प्राप्ति पर ज्ञान देते हैं। उस कबीले का सरदार hanuman ji द्वारा दिए गए ज्ञान को हनु पुस्तिका में लिखता रहता है। दोस्तों, हैरानी की बात तो ये है कि आज की सदी में जहां कम आदिवासी रह गए हैं, ये एक ऐसा कबीला है जहां के लोग ना जाने कौन सी भाषा बोलते हैं। ये जानवरों और पक्षियों से बात करते हैं और बाहरी दुनिया से दूर ही रहते हैं। ना ही इन कबीले वालों को किसी चीज़ का लालच है और ना इनको बाहरी दुनिया और उनके लोगों में किसी भी प्रकार की दिलचस्पी है।
लेकिन मानव वैज्ञानिकों ने इनसे संपर्क करके इनकी भाषा समझने की काफ़ी सालों से बहुत कोशिश की। इनकी भाषा बिल्कुल अलग होने की वजह से ज़्यादा कुछ तो पता नहीं लग पाया, लेकिन उनके कबीले की हनु पुस्तिका से यह ज़रूर पता लगा कि hanuman ji आखिरी बार 2014 में उनसे मिलने आए थे और अब वह 2055 में दोबारा आएंगे। जिस समय hanuman ji वहां मौजूद थे, ठीक उसी वक्त मानव वैज्ञानिक भी वहां खोजबीन के लिए गए हुए थे। उनका कहना है कि कबीले के लोगों ने कुछ मंत्र जाप कर अपना शुद्धिकरण किया और अपने चारों ओर एक ऊर्जा पैदा कर दी। फिर थोड़े समय बाद वह किसी अदृश्य व्यक्ति से बात करने लगे, जो हमें तो नहीं दिखाई दिया, लेकिन कबीले के सभी लोग उनको देख पा रहे थे। और उसके बाद वैज्ञानिक वहां से अचंभित होकर चले गए। दोस्तों, आज भी hanuman ji हमारे बीच रहते हैं और जहां भी रामचरितमानस का पाठ होता है, hanuman ji वहीं अदृश्य होकर पाठ में भी शामिल होते हैं। इसीलिए कई जगह जहां भी लोग रामचरितमानस का पाठ करते हैं, वहां एक सीट hanuman ji के लिए ज़रूर खाली छोड़ी जाती है। अगर आपको hanuman ji के साक्षात दर्शन करने हैं तो आपका मन भी साफ होना चाहिए। जय श्री राम, जय hanuman.